Hello everyone, this is Siddharth Patel, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से हम हमारा जो Unit 2 है topics of laws, उसका एक नया लॉ पढ़ेंगे। कौन सा लॉ पढ़ेंगे? हम लोग Criminal Laws के बारे में डिस्कस करेंगे। इसका नाम क्या है, इस वाले टॉपिक का नाम क्या है? Introduction to Criminal Laws in India. इससे पहले हम लोग लॉ ऑफ प्रॉपर्टी, कॉन्ट्रैक्ट वाला लॉ और टॉट लॉ ये हम डिस्कस कर चुके हैं। ये हमारा फोर्थ लॉ है जिसको हम बहुत अच्छे से बात करेंगे। इसमें हम क्रिमिनल एस्पेक्ट को डील करेंगे, जो Criminal Laws हैं हम उनके बारे में बात करेंगे। अब तक जितने भी हमने लॉज पढ़े, चाहे प्रॉपर्टी हो, कॉन्ट्रैक्ट हो, टॉट हो, उसमें हमने सिविल का पार्ट ज़्यादा देखा था और वो कहीं ना कहीं सिविल लॉज ही थे। लेकिन यहाँ पे आप लोगों के लिए कुछ डिफरेंट है। वो तीनों लॉज का आपको समझ में आ गया था कि सिविल है तो सिविल का आपको नेचर पता है कि अगर किसी ने कोई गलती की है तो सामने वाला इंसान क्या करेगा, सामने वाला इंसान उसको कंपनसेशन भरेगा उस गलती को सुधारने के लिए। लेकिन Criminal Laws में क्या होता है, Criminal Laws में साफ-साफ होता है कि उसको जेल जाना पड़ेगा, जिसमें क्या होता है, लाइक तुमने किसी का खून कर दिया है, रेप वगैरह जो चीजें हैं वो सारी चीजें यहाँ पे आ जाती हैं। अब हम Criminal Laws में क्या पढ़ेंगे, जो ये क्रिमिनल लॉ होने वाला है ये हम तीन चार वीडियो में हम इस पूरे लॉ को कंप्लीट करेंगे, जैसे कि हमने दूसरे लॉज को कंप्लीट किया है। इन वीडियोस में हम किस पे बात करेंगे, like Indian Penal Code, CrPC, Indian Evidence Act, crime क्या होता है, ठीक है, क्राइम की डेफिनेशन क्या है, इंटेंशन क्या होता है, मोटिव क्या होता है, सिविल और क्रिमिनल में क्या डिफरेंस होता है, इन तमाम चीजों को हम बहुत अच्छे से यहाँ पे डिस्कस करेंगे। एक हम फिर से ओवरव्यू लेते हैं कि हम लॉ को बेसिकली दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। कैसे डिवाइड करते हैं, एक होता है सिविल एस्पेक्ट और दूसरा होता है क्रिमिनल एस्पेक्ट। अब सिविल में क्या होता है, सिविल में हम लाइक देखते हैं कुछ मैरिज से रिलेटेड डिस्प्यूट है, डाइवोर्स का है, प्रॉपर्टी का है, जिसमें कि हम कंपनसेशन देते हैं, ठीक है। यहाँ पे जेल वेल जाना इतनी ज़्यादा पंचायत नहीं होती है। लेकिन क्रिमिनल में क्या होता है, क्रिमिनल में आपको जेल जाना होता है। अगर मान लो जो सिविल लॉज हैं, सिविल लॉज के तहत अगर कोई दोषी पाया गया तो हम उसे क्या बोलते हैं, उस वहां पे हम वर्ड यूज करते हैं सिविल रॉन्ग। कौन सा वर्ड यूज करते हैं, हम वर्ड यूज करते हैं सिविल रॉन्ग। और अगर मान लो किसी ने किसी का खून कर दिया है तो हम उसको क्या बोलते हैं, हम उसको बोलते हैं ऑफेंस, ठीक है। ये जो वर्ड ऑफेंस है, ये वर्ड ऑफेंस हम कभी भी सिविल लॉज में यूज नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं, वहां हम क्योंकि सिर्फ कम, मतलब ये छोटे मोटे क्राइम होते हैं, हमें सिर्फ कंपनसेशन वगैरह देना, ये क्राइम होते हैं। लेकिन ऑफेंस एक बहुत बड़ी चीज हो जाती है, मतलब तुमने गुनाह किया है और तुमको जेल में जाना पड़ेगा। तो ये जो वर्ड ऑफेंस है ये कहां पे डील होता है, ये डील होता है क्रिमिनल एस्पेक्ट में। कहां डील होता है ये, क्रिमिनल एस्पेक्ट में इसको डील होता है। और जो सिविल रॉन्ग है इसको हम सिविल लॉज में, इन सिविल लॉज में हम इनको डील करते हैं। क्लियर है, ये वाली चीज भी आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। सो स्टार्ट करते हैं। अब आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो है ही सिविल और क्रिमिनल की, क्योंकि ऑलरेडी हम तीन लॉ पढ़ चुके हैं, सो आपको वो समझ में आ ही गया होगा।
साथ ही साथ मुझे आपको एक चीज़ बतानी है कि magnet brains पे इट्स ऑल लीगल सीरीज करके एक सीरीज स्टार्ट की गई है जिससे कि आप अपने लीगल नॉलेज को इन्हांस कर सके, ठीक है। तो आप उस सीरीज को देख सकते हैं। अगर आप वेबसाइट और ऐप के माध्यम से देखेंगे तो जो एक्स्ट्रा लर्निंग वाला जो सेगमेंट है उस एक्स्ट्रा लर्निंग पर अगर आप क्लिक करेंगे तो वहां पे इट्स ऑल लीगल सीरीज आ जाएगा। बाकी आप यूट्यूब पे सिर्फ ऐसा डालेंगे it's all legal series magnet brains तो वो आपको वैसे ही दिख जाएगा। सो आप वहां पे भी एक बार देखिए, वहां पे क्लैट और क्लैट के संबंधित और भी जानकारी और जो कुछ ऐसे वीडियोस जहां से आप अपने लीगल नॉलेज को इन्हांस कर सकते हैं वो आपको इट्स ऑल लीगल सीरीज में मिल जाएंगे। अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जैसा कि मैंने आपको नाम बताया था, introduction to criminal laws in India. अब यहाँ पे जो वर्ड है क्रिमिनल, क्रिमिनल से ही वर्ड है क्राइम, ठीक है। अब यहाँ पे क्राइम है तो सबसे पहले हमें हमारी हेडिंग को समझना बहुत जरूरी है। हमें लॉ का मतलब पता है, आपको Introduction का मतलब पता है कि यहाँ पे क्रिमिनल लॉज का हम सिर्फ इंट्रोडक्टरी पार्ट डील करेंगे, मतलब बेसिक्स पार्ट डील करेंगे। ये क्लैट के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि क्लैट में क्रिमिनल लॉ डिटेल में तो नहीं, लेकिन उसकी जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है वो पूछी जाती है। तो कोई भी लॉ एंट्रेंसेस ले लो, apart from the CLAT, criminal law की आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग होना जरूरी है, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं व्हाट इज क्राइम से, जो वर्ड क्रिमिनल से जो क्राइम निकला है। सो यहाँ पे हम समझते हैं कि क्राइम क्या होता है, व्हाट इज क्राइम, क्राइम की डेफिनेशन क्या होती है, हम इसको समझते हैं। The term crime denotes an unlawful act and this unlawful act is punishable by the state. मतलब क्राइम को हम ऐसा बोल सकते हैं कि क्राइम एक अनलॉफुल एक्ट है, मतलब एक अनलॉफुल काम है, ठीक है, एक अनलॉफुल काम है और अगर वो किसी ने किया है तो उसको पनिश किया जाता है, ठीक है, उसे पनिश किया जाता है। क्लियर है? कौन पनिश करती है? सरकार। सरकार मतलब यहाँ पे पुलिस आ गई, जुडिशरी, मतलब यहाँ पे पूरा जो एक स्ट्रक्चर है वो पूरा जो गवर्नमेंट का जो इंस्टीट्यूशन है, जो हमारी कंट्री में जो इंस्टीट्यूशंस है वो उन सभी को यहाँ पे स्टेट की डेफिनेशन में इंक्लूड किया गया है, ठीक है। ये चीज क्लियर हुई। यहाँ पे मैं आपको फिर से एक चीज बताता हूँ, यहाँ पे ये एक्ट लिखा है और मैं आपको ये पहले भी बता चुका हूं कि एक एक्ट ये होता है और एक एक्ट ये होता है, इन दोनों एक्ट में डिफरेंस होता है। ये एक्ट वो होता है जो हम कोई काम कर रहे हैं, वो वाला एक्ट कि उसने ऐसा काम कर दिया, ये वो एक्ट हो गया। और ये जो एक्ट होता है जहां पे ये कैपिटल है, ये वो एक्ट है जिसको ये वो एक्ट है जिसको पार्लियामेंट ने पास किया है, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अब आप लॉ स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, legal studies पढ़ रहे हैं, तो आपको इतना नॉलेज होना चाहिए, ठीक। और ये छोटी-छोटी चीजें अगर आप लोग ध्यान रखेंगे ना, तो जब आप लॉ कॉलेजेस में जाएंगे आगे तो ट्रस्ट मी आपका लीगल नॉलेज की अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा होगी कंपेरेबल जो वहाँ पे दूसरे बच्चे होंगे। ये छोटी-छोटी चीज़ें ही तो हमें डिफ्रेंशिएट करती हैं, ठीक। तो यहाँ पे एक्ट मतलब यहाँ पे कोई काम करना, और ये वो एक्ट जो कि पार्लियामेंट ने पास किया है कानून, ठीक है। अब अगर कोई इंग्लिश के विद्वान बोल दे कि सर सेंटेंस के बीच में तो छोटा ही आता है, तो उस इंग्लिश के विद्वान को ये कहा जाएगा कि नहीं, ऐसा नहीं होता है। जब भी पार्लियामेंट कोई एक्ट पास करती है, फिर चाहे सेंटेंस के बीच में ही हमें एक्ट क्यों नहीं लिखना हो, वो कैपिटल ही ए आएगा, वो स्मॉल ए नहीं आएगा। ऑल्दो बहुत सारी बुक्स में गड़बड़ होती है एक्ट एक्ट में, लेकिन आपको अब ये समझना है, आप भी कहीं पे एक्ट मेंशन करेंगे तो इस एक्ट और इस एक्ट का डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। क्लियर है? ये वाली चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। अब हम आगे देखते हैं। Crime is a concept is so broad that there is no single universally accepted definition to it, but for the sake of convenience, several countries provide statutory definition to various kinds of unlawful activity which can be defined as a crime. अब यहाँ पे बताया गया है कि क्राइम जो है, क्राइम की जो डेफिनेशन है वो बहुत ज़्यादा ब्रॉड है। सबसे पहले बताया गया कि क्राइम क्या है। क्राइम एक अनलॉफुल एक्ट है, एक अनलॉफुल काम है, वो किसी ने किया तो उसको पुलिस पकड़ के जेल में डाल देती है, ठीक है, या जुडिशरी अपना जजमेंट के थ्रू उसे जेल में बोल देती है कि इसे जेल में डालो। लेकिन तो भी हम ऐसा बोले डिफाइन करना है तो क्राइम की जो डेफिनेशन है वो बहुत ब्रॉड है। क्राइम को एक लाइन में, दो लाइन में डिफाइन करना पॉसिबल नहीं है। तो हम क्राइम को कैसे डिफाइन करेंगे? तो अलग-अलग कंट्री ने क्या किया है, अलग-अलग कंट्री ने अलग-अलग एक्ट बनाए हैं, अलग-अलग लॉज बनाए हैं, ठीक है। उन लॉज के माध्यम से पता चलता है कि कौन सी एक्टिविटी अनलॉफुल एक्टिविटी है और कौन सी एक्टिविटी लॉफुल एक्टिविटी है। कैसे? अब हमारे यहाँ इंडियन पीनल कोड है, ठीक है, तो इंडियन पीनल कोड में बहुत सारी चीजें बताई गई हैं कि अगर ये करोगे तो क्राइम है, लाइक तुमने किसी का खून कर दिया तो वो क्राइम है। तो हमने एक एक्ट में डिफाइन किया है ना कि अगर आप ऐसा काम कर रहे हो तो वो अनलॉफुल है, ठीक है। सो क्या यहाँ पे क्या बताया गया है कि क्राइम को कैसे डिफाइन किया जाता है। क्राइम को अलग-अलग कंट्री डिफाइन करती है अपने एक्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है, अपने लॉज के अकॉर्डिंग। अगर किसी कंट्री में हो सकता है किसी का, किसी कंट्री में चोरी करना बुरी बात नहीं हो, एक एग्जाम्पल लेते हैं कि हो सकता है किसी कंट्री में चोरी करना लॉफुल एक्टिविटी हो, लेकिन वहीं दूसरी कंट्री में अनलॉफुल हो। तो ये कंट्री टू कंट्री वेरी भी करता है, बट कई बार बहुत सारी सिमिलैरिटीज भी होती है क्राइम में। लाइक मर्डर है तो वो मतलब सिमिलैरिटी है। अब कहीं टेररिस्ट, कहीं पे टेररिस्ट रह रहे हैं तो वहां क्राइम, जहां टेररिस्ट रूल कर रहे हैं जिन कंट्री पे, तो वहां क्राइम की डेफिनेशन अलग होगी, वहीं इंडिया में डेफिनेशन अलग होगी, ठीक है। ये चीज समझ में आई आपको कि क्राइम क्या है, क्राइम की डेफिनेशन क्या है, क्राइम से मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूं।
Then a common principle about criminal law is that unless activity is prohibited by law, it does not qualify as a crime. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। यहाँ पे इन्होंने एक चीज बताई है कि क्राइम वो एक्टिविटी है जो कि लॉ जिसे रोक रहा है। अगर लॉ ने बोला कि तुमने मत-, तुमने इसका खून किया है और तुमने वो खून कर दिया है तो तुम्हें जेल में डालना पड़ेगा, लेकिन लॉ ने ऐसा कुछ भी नहीं बोला है कि खून करने पे सजा होगी, तो फिर भले तुम कितने भी खून कर दो, सात खून माफ तुम्हारे, तुमने जितने भी खून कर दिए तुमको जेल में नहीं डाला जाएगा। तो वो एक्टिविटी जिनको लॉ मना कर रहा है, लॉ में साफ-साफ लिखा है कि आपको ऐसा नहीं करना है और आपने वो एक्टिविटी कर दी है तो वो हो जाएगा क्राइम। ठीक। Incident of crime hurts not only individual but also state. Therefore, such acts are forbidden and punishable by the law. अब ये जो स्टेटमेंट है, ये वाला स्टेटमेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस स्टेटमेंट को एक बार फिर से पढ़ते हैं। Incident of crime hurt not only individual but also the state. ये एग्जाम्पल मैं आपको बहुत बार दे चुका हूं, लेकिन हम फिर से जाते हैं इस पे। मान लो किसी का रेप हुआ, ठीक है, तो यहाँ पे हम देखते हैं कि उसकी फैमिली और वो लड़की पे तो बहुत बुरा इम्पैक्ट पड़ा है, ठीक है। तो इंडिविजुअल को तो इम्पैक्ट किया ही है, लेकिन स्टेट को भी इम्पैक्ट किया है। कैसे इम्पैक्ट किया है? स्टेट में मतलब हम पूरी सोसाइटी, हम जितने भी लोग हैं, हम लोग रहते हैं। अगर आप कहीं पे ऐसी न्यूज़ सुनते हैं तो आपके घर में भी कैसा माहौल हो जाता है, एक डर का माहौल हो जाता है। तो यहाँ पे जो क्राइम हो रहा है ये इंडिविजुअल को ही नहीं, ये पूरे स्टेट को इम्पैक्ट करता है। स्टेट को कैसे इम्पैक्ट करता है, अब हम चलते हैं हमारे इलेवेंथ के जो आपने थ्योरी पढ़ी है, आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ते आ रहे हो, कौन सी थ्योरी है? वो है सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी, ठीक है। Social contract theory, social contract theory में हमने क्या पढ़ा था? सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में बात की गई थी, सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी, ठीक है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में क्या बात की गई थी? सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में हमने ये देखा था, सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी का बेसिक एसेंस बताया है मैंने। अगर आपको, अगर आपने वो थ्योरी नहीं पढ़ी है तो क्लास इलेवेंथ की प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं, आपको Magnet Brains पे ही मिल जाएगी। तो भी हम एक बार सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी को रिवाइज करते हैं। सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में क्या बताया गया था आपको? सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में बताया गया था कि सिटीजन्स क्या करते हैं, सिटीजन्स अपने सारे राइट्स दे देते हैं, किसको? सरकार को दे देते हैं। हम बोलते हैं कि बस तुम्हारा ये काम है कि आप हमें प्रोटेक्ट करके रखो। सवाल ये होता है ना, हमने सरकार को क्यों चुना, सरकार क्यों है? आप पूरे हमारे देश को ही ले लो या वर्ल्ड को ले लो, ठीक है, हम गवर्नमेंट को क्यों चूज करते हैं? गवर्नमेंट को हम लोग इसलिए चूज करते हैं ताकि वो हमारी कंट्री में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन मेंटेन रखे, ठीक है। डेवलपमेंट वगैरह ये बात की बातें हैं, ठीक है। गवर्नमेंट को डेवलपमेंट करना वो बात की बातें हैं। पहला काम है कि वो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन मेंटेन रखे, पूरी कंट्री में पीस हो, कहीं कुछ भी कोई गलत काम नहीं हो। लेकिन अगर गलत काम हो तो सरकार उसको पनिश करे, ठीक है।
इसलिए सरकार है यहाँ पे। हमने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में ये बात की थी कि अगर सरकार नहीं होती है, जैसा कि हमने हॉब्स के केस में देखा था स्टेट ऑफ नेचर, हम अगर आप ऐसा सोचो कि हमारी कंट्री में कोई सरकार नहीं है, कोई इंस्टीट्यूशन नहीं है, कोई जुडिशरी नहीं है, कोई पार्लियामेंट नहीं है, कोई नहीं है, तो कैसे कंट्री में हालत होगी? लोग एक दूसरे को मारने लग जाएंगे, प्रॉपर्टी के लिए लड़ेंगे, ठीक है, बहुत ज्यादा क्राइम होंगे। तो सरकार को हमने चूज ही इसलिए किया गया था कि ठीक है भैया तुम आओ, तुम हमारे ऊपर रूल करो, तुम हमारे लिए लॉज बनाओ, हम तुम्हारे लॉज को फॉलो करेंगे, लेकिन एक शर्त है। वो शर्त क्या है? वो सिटीजन ने शर्त रखी थी कि आप हमको प्रोटेक्ट करोगे, ठीक है, आप हमको प्रोटेक्ट करोगे। अब अगर सरकार हमको प्रोटेक्ट नहीं कर पाई, मान लो कि अब किसी के साथ में किसी का मर्डर हो गया, किसी का रेप हो गया, तो यहाँ पे फिर सरकार को बीच में आना पड़ता है, यहाँ पे सरकार को बीच में आना पड़ता है और सरकार बोलती है कि ये क्राइम किसी इंडिविजुअल के अगेंस्ट नहीं हुआ है, ये जो क्राइम हुआ है ये पूरे स्टेट के अगेंस्ट हुआ है, ये पूरी सोसाइटी के अगेंस्ट हुआ है, इसलिए हम बीच में आए हैं और अब हम क्या करेंगे, हम जो तुमने, जो इस इंसान ने जो तुम्हारे साथ गलत किया है उसकी सजा हम दिलवाएंगे। और चलो इसको रिफ्रेश करते हैं। इस स्टेटमेंट को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं इस स्टेटमेंट में टाइम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि इस स्टेटमेंट में एक बहुत बड़ा क्रक्स है, ठीक है। तो इस स्टेटमेंट को यहाँ पे समझने की कोशिश करो। फॉर एग्जाम्पल हम लोग ऐसा लेते हैं कि मान लो किसी ने किसी का मर्डर कर दिया, एक पर्सन ए है, ये सोनू है, ठीक है, और एक मोनू है। सोनू का परिवार है और मोनू का परिवार है। अब सोनू क्या करता है, सोनू जाके मोनू को मार देता है, सोनू जाके मोनू को मार देता है, इसका खून कर देता है, ठीक है। अब अगर मोनू का जो भाई है, मोनू का भाई हम मान लेते हैं राम, राम जाके वापस सोनू को मार देगा, फिर वापस सोनू का भाई जाके राम को मार देगा, तो यहाँ पे सिचुएशन कैसी कियोस जैसी हो जाएगी। तो इसलिए यहाँ पे सरकार, सरकार मतलब यहाँ पे, इसीलिए यहाँ पे इंस्टीट्यूशन का रोल है। कौन कौन से इंस्टीट्यूशन है, वो हो गए पुलिस, वो हो गई जुडिशरी, पुलिस, जुडिशरी, तो यहाँ पे इन सब का रोल आता है, ठीक है। अगर यहाँ पे सोनू ने मोनू का खून किया है तो सरकार आती है, यहाँ पे स्टेट बीच में आता है, वो क्या बोलता है, स्टेट एंड गवर्नमेंट हम इंटरचेंजेबली भी यूज करते हैं। ये मैंने आपको क्लास इलेवेंथ में बताया है और आप क्लास इलेवेंथ में पढ़ते आए हैं legal studies, अगर आपने यहाँ पे वीडियो नहीं देखे हैं तो भी। अब यहाँ पे सरकार बीच में आती है, सरकार बोलती है कि सोनू ने मोनू का खून किया, ये गलत काम किया। यहाँ पे लेकिन राम को कोई अधिकार नहीं है कि वो सोनू को मारे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे सरकार बदला लेगी। सरकार कैसे बदला लेगी, सरकार पुलिस से बोलेगी अरेस्ट कर लो इसे, अरेस्ट कर लो, क्योंकि इसकी वजह से पूरे देश में माहौल बिगड़ता जा रहा है। तो यहाँ पे सरकार का रोल आता है। सरकार का रोल क्यों आता है, क्योंकि सरकार को हमने, सरकार का बेसिक पर्पस क्या है कि वो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन मेंटेन रखे, साथ ही साथ कंट्री में पीस स्टैब्लिश हो। और ये हमने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में देखा था।
क्लियर है, ये चीज समझ में आ गई। सो यहाँ पे क्या बताया गया है, incident of crime hurts not only the individual but also the state. इसका मतलब यही है कि जो क्राइम हो रहे हैं, जो क्राइम घट रहे हैं, जो घटनाएं घट रही है, वो सिर्फ इंडिविजुअल को ही नहीं, वो पूरे स्टेट पे इंपैक्ट देते हैं। हम यहाँ पे फिर से एक और एग्जाम्पल आपको समझना है। हम यहाँ पे एग्जाम्पल लेते हैं सिविल, कुछ गड़बड़ हुई है, सिविल रॉन्ग हुआ है और कोई ऑफेंस हुआ है, उसका एग्जाम्पल लेते हैं। दो मियाँ बीबी में अगर तलाक हो जाता है तो उसके तलाक से सिर्फ चार, जो चार पड़ोसी रहते हैं उनको फर्क पड़ता है कि ओहो तलाक हो गया, गलत था, वो चार बातें करते हैं, ठीक है, तो और वो बात कहीं बाहर पता नहीं चलती। लेकिन वहीं अगर कोई क्रिमिनल ऑफेंस होता है तो हम देखते हैं कि अगर कोई क्राइम दिल्ली में घट रहा है, लाइक हमने लाइक वो निर्भया रेप केस वाला जो आपने सुना था, वो पूरी घटना घटी दिल्ली में, लेकिन पूरे देश में कैसा माहौल हो गया, ठीक है। तो जो क्रिमिनल लॉज होते हैं उनका इंपैक्ट बहुत ज्यादा होता है कंपेरेबल टू सिविल लॉज। जो सिविल रॉन्ग्स जो होते हैं उनके, उनके प्रभाव में अगर हम देखें तो क्रिमिनल में ज़्यादा प्रभाव होता है, इसीलिए क्रिमिनल में ज़्यादा सज़ा दी जाती है और इसीलिए क्या होता है, इसीलिए सिविल में कंपनसेशन की बात होती है, कोई सज़ा वगैरह की कोई ज़्यादा की बात नहीं होती है। क्लियर है? तो ये वाला स्टेटमेंट आपको यहाँ पे समझ में आ गया है। फिर यहाँ पे क्या बताया गया है, therefore such acts are forbidden and punishable by law. The body of the laws which deal with imposing punishment on crime is known as criminal law. इसलिए ऐसे सरकार ने बहुत सारे लॉज बनाए हैं ताकि ये जो क्राइम्स हैं ये क्राइम नहीं हो सके, और ये जो लॉज हैं इनको हम क्या बोलते हैं, क्रिमिनल लॉ। वो लॉ जो कि पनिशमेंट दे रहे हैं कि अगर आपने मर्डर किया है तो आपको इतनी सजा मिलेगी, तो वो पनिशमेंट दे रहे हैं, तो उस लॉ को हम क्या बोलेंगे, उस लॉ को हम बोलेंगे क्रिमिनल लॉ। एक वैसे लॉज जो कि पनिशमेंट इंपोज कर रहे हैं कि आपने ये क्राइम किया है तो आपको ये पनिशमेंट मिलेगा, उसे हम क्या बोलेंगे, उसे हम बोलेंगे क्रिमिनल लॉज। क्लियर है? इतना समझ में आ गया? एक बार इसे रीड मान लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। अब बेसिकली देखो, आप ये भी बोल सकते हो कि सर आप इतना डिटेल में क्यों जा रहे हो, फटाफट बताओ। तो मेरे पास दो ऑप्शन है, मैं डिटेल में भी जा सकता हूं और मैं फटाफट ये भी कर सकता हूं कि चलो सिलेबस कंप्लीट है। फटाफट करने में फायदा मेरा है, नुकसान आपका है। अगर आप इन कॉन्सेप्ट को यहाँ पे समझेंगे ना, तो चाहे क्लैट का सिलेबस बदले, चाहे D U L L B का सिलेबस बदले, चाहे किसी का भी आईलेट का सिलेबस बदले, किसी का भी सिलेबस बदले, लेकिन आपको बेसिक्स क्लियर होंगे। और जब भी कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हम देते हैं तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बेसिक्स ही मेन होता है, क्योंकि सिलेबस आपको भी पता बदलते रहते हैं। लेकिन ये जो बेसिक्स है, क्या ये बेसिक्स बदल पाएंगे? क्रिमिनल लॉ और सिविल लॉ क्या होता है, ये बेसिक्स कभी बदलेगा? नहीं बदलेगा। लेकिन क्लैट यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा, तो मुझे पता है कहाँ से क्वेश्चन आएंगे आपके कॉम्पिटिटिव में, कहां से नहीं आएंगे।
इसलिए मैं थोड़ा सा स्ट्रेच कर रहा हूं। और आप जब legal studies पढ़ रहे हैं तो आपको इतना नॉलेज होना चाहिए, नहीं तो ऐसा हो कि दो साल भी बर्बाद हो गए, इलेवन ट्वेल्थ भी चली गई और हमें इतना बेसिक समझ में नहीं आ रहा है कि Criminal Laws की क्या स्पेशल क्या स्पेशलिटी है, Criminal Laws को हम यहाँ पे ऑफेंस क्यों बोलते हैं, और क्या जो पूरी जो मैंने आपको स्टोरी बताई है, ठीक है, कि वो स्टेट के अगेंस्ट क्राइम क्यों होता है। इसलिए मुझे यहाँ पे डिटेल में जाना है सो that आपको सारी चीज़ें एकदम यहाँ पे क्लियर हो। समझ में आ गई, ये वाली चीज हमें यहाँ पे क्लियर हो गई है। Then यहाँ पे अब हम categories of crime देखते हैं, जो कि आपकी बुक में एक टेबल बना है। इसे सिर्फ आपको रीड करना है। class 12th के एमसीक्यू के पर्सपेक्टिव से अगर आपके पेपर में एमसीक्यूज वगैरह आ रहे हैं तो उसके पर्सपेक्टिव से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो एक बस आप इसे रीड मार लीजिएगा, बाकी जैसे जैसे आपको क्रिमिनल लॉ की अंडरस्टैंडिंग होगी, जैसे जैसे हम इस चैप्टर में आगे बढ़ेंगे, आपको चीज़ें समझ में आने लगेगी ऑटोमेटिकली, मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे क्या है, क्राइम अगेंस्ट पर्सन, मतलब किसी पर्सन के अगेंस्ट क्राइम कर रहे हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, पर्सनल क्राइम से बोलते हैं। लाइक मर्डर हो गया, ठीक है, असॉल्ट हो गया, रेप हो गया, रॉबरी वगैरह हो गया। आप किसी का खून कर रहे हो तो आप किसी पर्सन के अगेंस्ट क्राइम कर रहे हो ना। सो क्राइम अगेंस्ट पर्सन में क्या है कि वो हम किसी इंसान के अगेंस्ट कर रहे हैं, वो हो गया पर्सन। बेसिकली इन्होंने क्या किया है, Criminal Laws का क्लासिफिकेशन कर दिया है, क्राइम को क्लासीफाई कर दिया है कि कुछ क्राइम अगेंस्ट द पर्सन होते हैं, कुछ अगेंस्ट द प्रॉपर्टी होते हैं, कुछ अगेंस्ट द मोरालिटी होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली क्राइम्स को डिवाइड कर दिया गया है अलग-अलग कैटेगरीज में, और ये डिवीजन सिर्फ इसलिए ताकि हम अच्छे से थोड़ा सा मतलब ग्रैस्प कर सकें। एनसीईआरटी में डिवीजन इसलिए किया गया है ताकि आपकी एक अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छे से यहाँ पे बन सके। तो क्राइम अगेंस्ट पर्सन तो आपको समझ में आ गया। Then crime against property, property crimes involve theft of property without bodily harm such as burglary, auto theft and arson, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बताया गया कि कोई आपकी प्रॉपर्टी चुरा रहा है बिना आपको मतलब बिना आपको हार्म पहुंचाए, वो भी क्राइम है। कोई किसी ने मेरा लैपटॉप चुरा लिया या कोई मेरे घर में घुस गया, ठीक है। यहाँ पे इसका मतलब क्या है कि कोई मान लो मेरे घर में घुस गया है, कोई मेरी बिल्डिंग में घुस गया है बिना मुझे बताया, पर्पस उसका था चोरी करने का, या कोई मेरी इमूवेबल प्रॉपर्टी, कोई मेरी मूवेबल प्रॉपर्टी सॉरी चुरा रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे जब हम कोई चीज चुरा रहे हैं किसी पर्सन की तो वो आ गया क्राइम अगेंस्ट प्रॉपर्टी, ठीक। मेरी कार कोई चुरा के लेके चले गया, ठीक, और उस कार से मेरी कार कोई चुरा के लेके गया और उस कार से किसी को ठोक डाला, तो उसने बहुत सारा क्राइम कर दिया है, ठीक। Crime against morality. There are several crimes where there is no bodily harm or any kind of harm to the property as well, yet these crimes are deemed as immoral activity and hence are unacceptable. Prostitution, illegal gambling, ठीक है, इलीगल ड्रग यूज। अब देखो कुछ क्राइम ऐसे होते हैं कि आप मतलब ऐसे हाथ भी नहीं लगा रहे हो किसी को, लेकिन फिर भी क्राइम घट जा रहे हैं। कैसे? आप प्रोस्टिट्यूशन मतलब आप किसी को फोर्स कर रहे हैं इस प्रोस्टिट्यूशन के लिए, सो वो भी क्या है, वो एक तरीके से इलीगल है, ये इंडिया में अलाउड नहीं है कि आप मतलब किसी को फोर्स कर रहे हैं उस चीज़ के लिए, किसी की मजबूरी का फायदा उठा रहे हैं, सो ये इलीगल है। साथ ही साथ आप ड्रग्स वगैरह में हैं, ठीक है, आप ड्रग्स वगैरह का ट्रेड कर रहे हैं, सो यहाँ पे आप किसी को हाथ तो नहीं लगा रहे हो, लेकिन आप बहुत खतरनाक खतरनाक नशीले ड्रग्स इधर से उधर कर रहे हैं, ड्रग्स ले रहे हैं, सो ये सब क्राइम है इंडिया में, ठीक है। और ये मोरालिटी, मोरालिटी, मोरालिटी मतलब ये क्राइम एक मॉरल है कि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, हमें प्रोस्टिट्यूशन या इलीगल गैम्बलिंग या हम कहें कि लाइक ड्रग्स वगैरह में इन सब में नहीं उलझना चाहिए, किसी को फोर्स नहीं करना चाहिए, किसी को फोर्सफुली ड्रग्स नहीं देने चाहिए, ये जो सारी चीज़ें हैं उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। Also crimes against morality are also called victimless crime because more than offence there is no complaint और विक्टिम और victim and it is generally the state which take the suo motu cognizance of these offence. और अब इनको क्या बोलते हैं, क्राइम अगेंस्ट मोरालिटी को बोला जाता है कि विक्टिमलेस क्राइम है। विक्टिमलेस क्राइम क्यों है? फॉर एग्जाम्पल ऐसा समझ लेते हैं कि दो लोग ड्रग्स का सप्लाई कर रहे हैं और मैं ड्रग्स का सेवन कर रहा हूं, वो मुझे ड्रग्स दे रहा है, मैं ड्रग्स का सेवन कर रहा हूं। अब मुझे लेकिन कुछ टाइम बाद ऐसा लगा कि नहीं ये गलत है और मुझे उसकी तड़प लग गई, मतलब आदत लग गई। अब मैं जाके ये पुलिस को तो नहीं बोल सकता ना कि भैया मैं देखो मैं ड्रग्स का काम कर रहा हूँ, ये है वो है, क्योंकि मुझे पता है, भले ही अब मुझे लग रहा हो कि वो गलत है, क्योंकि अगर मैंने पुलिस को ये बताया तो पुलिस सामने वाले को तो बाद में पकड़ेगी, पहले मुझे पकड़ेगी कि मैंने क्यों ड्रग्स लिए, ठीक है। सो लाइक प्रोस्टिट्यूशन हो गया या ड्रग्स वाला हो गया, इनको हम विक्टिमलेस क्राइम इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे कोई विक्टिम जो होता है वो कोई पुलिस के पास नहीं जा रहा है, यहाँ पे जो लोग इन्वॉल्व हैं, ठीक है, यहाँ पे लाइक जो दो लोग मान लो ड्रग्स का ट्रेड भी कर रहे हैं वो किसी को जाके क्यों बताएंगे, ठीक है। यहाँ पे जो सरकार है, यहाँ पे जो पुलिस है वो सुओ मोटो कॉग्निजेंस, मतलब लाइक पुलिस को पता चला कि यहाँ पे ड्रग्स की हेराफेरी हो रही है तो पुलिस अपने आप से जा रही है, कोई कंप्लेंट नहीं लिखा रहा है। हो सकता है कोई थर्ड पर्सन पता हो तो कंप्लेंट लिखवा दे, लेकिन ऐसे मान लो दो लोग ट्रेड में इन्वॉल्व है, वही एग्जांपल लो कि सोनू है और मोनू है, ये दोनों ड्रग्स का इलीगल ट्रेड कर रहे हैं और ये दोनों पुलिस को नहीं बताए, लेकिन पुलिस को अपने आप पता चला कि यहाँ पे ड्रग्स का ट्रेड हो रहा है, तो पुलिस ने सुओ मोटो कॉग्निजेंस, मतलब अपने आप जब पुलिस को पता चला अच्छा यहाँ पे ड्रग्स का एक्सचेंज हो रहा है, तो पुलिस अपने आप से चली गई बिना कोई रिपोर्ट के। आप देखते हैं ना कई बार रेड वगैरह पड़ी है, ये हो रहा है, सो ये सब क्या है, ये सब क्राइम अगेंस्ट मोरालिटी है। यहाँ पे सुओ मोटो कॉग्निजेंस ले रही है पुलिस अपने स्तर पे, ठीक है, अपने स्तर पे काम कर रही है और वो उनको पकड़ रही है। क्लियर हुआ? तो क्राइम्स अगेंस्ट मोरालिटी भी आपको यहाँ पे समझ में आ गया है। Then white collar crime, white collar crime क्या होता है? बेसिकली हम इन्हें इकोनॉमिक ऑफेंस बोलते हैं, ठीक है, मतलब इकोनॉमिक एक्टिविटी मनी से रिलेटेड होते हैं, जहां पे व्हाइट कॉलर हो कुछ वहां पे मनी से रिलेटेड होता है। White collar crime are generally the economic offences, देखो यहाँ पे लिखा है economic offences that are committed by people of high social status, they are, these are the crime in respective occupations, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं कि जो अमीर लोग होते हैं ना, अधिकतर वो इकोनॉमिक ऑफेंसेस करते हैं। क्या आप गरीब लोगों से एक्सपेक्ट कर सकते हो कि वो कोई इकोनॉमिक क्राइम करेंगे, वो कोई इकोनॉमिक ऑफेंसेस करेंगे? उनके पास वैसे ही रुपए नहीं हैं, वो क्या ही क्राइम करेंगे, ठीक है। और अगर वो किसी का चुरा रहे हैं तो वो प्रॉपर्टी वाली कैटेगरी में हम उसे डाल देंगे। व्हाइट कॉलर क्राइम जो होते हैं, जो हाई सोशल स्टेटस, जो थोड़े अमीर, जो थोड़े रईस लोग होते हैं वो करते हैं। टैक्स बचाना, ठीक है, इनसाइडर ट्रेडिंग, मतलब कि यहाँ पे क्या करना, मतलब स्टॉक में इलीगल तरीके से रुपए लगाना और वो सारी चीजें करना, टैक्स इवेजन करना, इनकम टैक्स के लॉज को फॉलो नहीं करना, अपनी इनकम अच्छे से नहीं बताना, साथ ही साथ करप्शन करना, ब्राइबरी करना, ठीक है। मतलब ब्राइबरी आपको पता ही है कि किसी से रुपए मांग लिया, आप कल को बड़े अधिकारी बन जाओगे तो आप किसी से रुपए मांग लोगे कि मुझे इतने इतने लाख रुपए दे देना, मैं तुम्हारे काम कर दूंगा, ठीक है। कोई ऐसे लार्ज जो स्कैम्स होते हैं वो व्हाइट कॉलर क्राइम में होते हैं। तो हम लोग व्हाइट कॉलर क्राइम से हमने क्या समझा है, व्हाइट कॉलर क्राइम से हमने ये समझा है कि जो भी इकोनॉमिक ऑफेंसेस होते हैं वो सारे ऑफेंसेस व्हाइट कॉलर क्राइम में इंक्लूडेड हैं। सो व्हाइट कॉलर क्राइम भी हमें क्लियर हो गया है। अब हम बात करते हैं ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के बारे में कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम क्या होते हैं। Organized crime is a crime committed by structure, structured groups typically involving the distribution of illegal goods and services to various movies and television series, but the term can refer to any group that exercise over large illegal enterprises, such as the drug trade, illegal gambling, prostitution, weapon smuggling, or money laundering, betting on, betting on sports, illegal sale of firearms, ठीक है, हवाला transactions are और the example of organised crime. अब ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में बेसिकली क्या है, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में बेसिकली ग्रुप्स जो होते हैं, ये कुछ ग्रुप्स होते हैं वो जो इलीगल चीज में इन्वॉल्व होते हैं, लाइक हवाला ट्रांजैक्शंस हो गया, कुछ टेररिस्ट एक्टिविटीज वगैरह हो गई, इलीगल वेपन्स वगैरह देने हो गए, तो उन्हें हम ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में डाल सकते हैं। एक चीज और, अभी हमने क्राइम्स को इतने में क्लासिफाई किया, लाइक मैंने ऑर्गेनाइज्ड क्राइम बताया, व्हाइट कॉलर क्राइम बताया आपको, crime against person, crime against property, crime against morality. अब यहाँ पे जो हमने क्राइम्स देखे हैं वो, वो ऐसा नहीं है कि ये crimes hard and fast rule है कि ये इसी कैटेगरी में आएंगे। हो सकता है कोई क्राइम ऑर्गेनाइज क्राइम में आए और वही क्राइम मोरालिटी के अगेंस्ट भी आए, क्राइम अगेंस्ट मोरालिटी और ऑर्गेनाइज क्राइम में कुछ क्राइम ऐसे हो जो सिमिलर हो। तो कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि ऑर्गेनाइज क्राइम में ये आ गया है तो क्राइम अगेंस्ट मोरालिटी में ये कैसे आएगा, ठीक है। सो ये चीज आपको ध्यान रखना है। वो तो सिर्फ आपको आपको सिर्फ बताने के लिए, आपको एक ईजी अंडरस्टैंडिंग हो उसके लिए क्राइम को ऐसे क्लासिफाई कर दिया गया है। बाकी कुछ क्राइम ऑर्गेनाइज क्राइम में भी हो सकते हैं और व्हाइट कॉलर क्राइम में भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे ओवरलैपिंग मिलेगी, तो आप हार्ड एंड फास्ट रूल इसको मत समझिएगा यहाँ पे, क्लियर है। ये चीज भी आपको यहाँ पे समझ में आ गई है।
अब हम देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, stages of crime. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। stages of crime को हमें बहुत अच्छे से समझना है, ठीक है। सो इसे बहुत अच्छे से समझते हैं। Any crime has a few key stages to it as indicated in a box alongside. यहाँ पे कोई भी क्राइम होता है उसमें कुछ स्टेजेस होती है, वो स्टेजेस यहाँ पे है, ठीक है। कोई भी क्राइम जब, जब क्राइम कोई भी कमिट कर रहा है, मान लो मैं किसी का मर्डर कर रहा हूं, तो ये चार स्टेजेस होगी। पहली होगी इंटेंशन, दूसरा प्रिपरेशन, तीसरा अटेम्प्ट, चौथा कमीशन। ये चार स्टेजेस होती है। जब ये चारों स्टेज हो जाएगी तब हम बोल देंगे कि क्राइम कमिट हो गया है। अब एक एक टॉपिक पे, एक एक पॉइंट पे, like intention, preparation, attempt, commission, इनको हम बहुत अच्छे से समझेंगे। थोड़ा सा सब्र रखो यहाँ पे। Ordinarily, the first two stages, intention and preparation, do not give rise to any form of criminal liability. This implies that merely having an intention to commit a criminal act is not punishable nor making preparation for the same. अब यहाँ पे क्या बताया गया है? यहाँ पे ये बताया गया है कि कोई भी इंसान जब क्राइम करता है, मान लो यहाँ पे हम हमारे वापस दो फेवरेट पर्सनालिटी हैं, वो दोनों फेवरेट पर्सनालिटी कौन से हैं? सोनू और मोनू। सोनू और मोनू। अब हम क्या देखेंगे कि सोनू को मारना है मोनू को। सोनू ने ये सोचा है कि मुझे मोनू को खत्म करना है, मुझे मोनू का क्या करना है, मुझे मोनू का करना है मर्डर, ठीक है। यहाँ पे इनको क्या करना है, मर्डर करना है मोनू का, ठीक। सो यहाँ पे जब सोनू मोनू को मारेगा तो ये चार स्टेजेस में होगा। पहले होगा उसका इंटेंशन, कि इंटेंशन क्या है सामने वाले पर्सन का। इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लो कि मैं कोई काम कर रहा हूं, या फिर आ, हम ऐसा देखते हैं कि हाँ मान लो कि मैं सड़क पे जा रहा हूँ या मेरी किसी से कोई लड़ाई हो गई है। अब लड़ाई ठीक थी, मतलब ऐसा नहीं था कि बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे हो गई, लेकिन जिससे लड़ाई हुई वो थोड़ा सा उसका दिमाग थोड़ा कम चल रहा था। तो जब मैं अपना काम कर रहा था तब वो पीछे से आया चाकू लेके और वो मुझे पीछे से यहाँ पे ऐसे चाकू मारने वाला था। अब वो मुझे चाकू मारने वाला था, इतने में मैं पीछे घूम गया, आप जैसे मूवीज़ में देखते हो। तो जैसे ही मैंने देखा कि वो मुझे चाकू मारने वाला है, मैंने उसका हाथ वहाँ से पकड़ लिया और हम दोनों में हाथापाई होने लग गई। अब इस हाथापाई में क्या होता है, ये जो चाकू होता है ये गलती से उसको चले जाता है मेरे हाथ से, क्योंकि मैं उससे चाकू हाथ से छुड़वाने की कोशिश कर रहा था कि वो चाकू फेंक दे, लेकिन वो फेंक नहीं रहा था। तो इस हाथापाई में क्या होता है, वो चाकू उसके टुवर्ड्स घूम जाता है। तो जब चाकू उसके टुवर्ड्स घूम जाता है तो उससे उसे लग जाता है। सो यहाँ पे मेरा इंटेंशन, मेरी इच्छा, मेरा इंटेंशन क्या था? मेरा इंटेंशन था क्या उसको मारने के लिए? नहीं, मेरा इंटेंशन मारने का नहीं था। मैं तो क्या कर रहा था, मैं तो सिर्फ और सिर्फ सेल्फ डिफेंस का काम कर रहा था, ठीक है। यहाँ पे सेल्फ डिफेंस वाली बात आ जाती है कि मैं तो सिर्फ सेल्फ डिफेंस कर रहा था। अब सेल्फ डिफेंस में अगर उसको लग गया है तो जब केस जाएगा तो मुझे सज़ा नहीं मिलेगी, और मिलेगी तो बहुत कम मिलेगी, क्योंकि ये जो इंटेंशन होता है, ये इंटेंशन बहुत बड़ा रोल प्ले करता है किसी भी, मतलब कोई भी क्रिमिनल वाली चीज़ अगर हमें प्रूव करनी है तो। जो वकील आपसे जो बहुत सारे रुपए लेगा, जो कोर्ट में केस फाइल करेगा, वो इस इंटेंशन के आधार पे करेगा, ठीक है। हो सकता है कोई इंसान ने जानबूझ के मार दिया हो, लेकिन वकील क्या प्रूफ करेगा? वकील बोलेगा कि नहीं जज साहब, इसका वो इंटेंशन नहीं था, मेरे क्लाइंट का इंटेंशन तो था ही नहीं उसको मारने के लिए, वो तो सिचुएशन ऐसी हो गई इसलिए उसको ऐसा करना पड़ा। सो, ये जो खेल होता है ना जो कोर्ट में, वो इंटेंशन पे होता है, और इंटेंशन पे बहुत, इंटेंशन को प्रूव करने और इंटेंशन के बारे में पढ़ेंगे ना तो तीन चार महीने निकल जाएंगे, ठीक है, उसके बाद भी कोई गारंटी नहीं। सो इंटेंशन का एक बहुत बड़ा रोल है। इंटेंशन आप समझते हो ना, मंशा, कि सामने वाले की मंशा क्या थी, उसको मारने की मंशा थी या नहीं थी। अब फॉर एग्जाम्पल सामने वाले इंसान ने ऐसे ही मुझे मार दिया, ठीक है, सो उसका इंटेंशन पहले से ही था कि उसे मारना है, ठीक, तब उसको सज़ा अच्छी खासी मिलेगी। अगर सामने वाले इंसान ने पहले से ही सोचा, मान लो रेप के दौरान अगर वो लड़की सामने वाले इंसान को मार देती है, ठीक है, तब उसको कोई सज़ा नहीं मिलेगी, ठीक है, या बहुत कम मिलेगी, हम ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे उसका लड़की का इंटेंशन था सेल्फ डिफेंस, ठीक है, वो मारना नहीं चाहती थी, लेकिन वो घटना ऐसी थी, उस समय सिचुएशन ऐसी थी कि उसे ना चाहते हुए भी वो करना पड़ा अपने सेल्फ डिफेंस में। सो तब वहाँ पे कोर्ट में वो बात होगी, ठीक है। सो इंटेंशन का बहुत बड़ा रोल होता है। तो पहला होता है इंटेंशन, दूसरा होता है प्रिपरेशन। अब यहाँ पे इन दोनों को साथ में लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल सोनू ने सोचा कि उसको मोनू को मारना है। सोनू और मोनू की क्या हो गई, कॉलेज में लड़ाई हो गई, ठीक है, सोनू मोनू की कॉलेज में लड़ाई हो गई। सोनू ने सोचा कि मैं इसको मार दूंगा। तो सोनू का इंटेंशन क्या था? सोनू का पहले से इंटेंशन था कि मुझे इसे मारना है। अब मारना है तो वो उसकी प्रिपरेशन करेगा, कैसे मारना है, बंदूक से मारना है, गोली से मारना है, कैसे मारना है, क्या करना है, डंडे से मारना है, चाकू से मारना है, तो वो उसकी प्रिपरेशन करेगा, ठीक है। अभी तक मारा नहीं है, बस उसके मन में ख्याल आया है कि मुझे मारना है और वो उसकी प्रिपरेशन कर रहा है, मारा नहीं है, अटेम्प्ट नहीं हुई है अभी चीजें, ठीक है। वो इंटेंशन और प्रिपरेशन ये दो चीज में कर रहा है। तो क्या इस स्टेज में हम बोल देंगे कि सोनू ने क्राइम कमिट किया है? इस स्टेज में हम क्रिमिनल लाइबिलिटी प्रूफ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसने मारा थोड़ी ना है, उसके तो बस मन में ख्याल आया है कि मुझे मोनू को मारना है और वो उसकी तैयारी कर रहा है, लेकिन मारा नहीं है अभी तक। तो यहाँ पे हम क्रिमिनल लाइबिलिटी प्रूफ करना एकदम असंभव जैसी चीज हो जाती है यहाँ पे, और हम प्रूफ भी नहीं कर पाते हैं कोर्ट में। तो जब इन दो स्टेजेस में होता है वो क्राइम, तब हम उसे, तब हम उसे क्राइम की कैटेगरी में नहीं रखते हैं एक तरीके से।
अब देखो तो क्राइम की कैटेगरी में आ जाता है, लेकिन हम प्रूफ कैसे करेंगे? तो जब तक आपके मन में और जब आप प्रिपरेशन कर रहे हो, घर पे ही हम प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो क्रिमिनल लाइबिलिटी के दायरे में नहीं आएगा। अब जब वो अटेम्प्ट करने की कोशिश कर रहा है, अब वो मारने की कोशिश कर रहा है लेकिन नहीं मार पाया तो भी क्राइम हो गया, और अटेम्प्ट करा मतलब उसने कोशिश की मारने की और मर गया, कमीशन हो गया, मर गया, तो ये क्या हो गया? ये हो गया क्रिमिनल लाइबिलिटी। उसने वाकई में क्राइम किया है, उसने वाकई में उस इंसान का खून कर दिया, उसका मर्डर हो गया है। तो कुल मिला के मेरा मतलब क्या है, अगर मैं इसको समराइज करूं तो मेरा मतलब यहाँ पे ये है कि सबसे बड़ा तो है इंटेंशन। इंटेंशन क्या है सामने वाले इंसान का। उसके बाद में जो क्रिमिनल लाइबिलिटी होती है, मैं कब बोलूंगा कि क्राइम हो गया है, जब ये तीसरे स्टेज पे पहुंच जाएगा, ठीक है, जब ये इन दो स्टेज में इंटेंशन और प्रिपरेशन में क्रिमिनल लाइबिलिटी नहीं होती है, जब वो इंसान तीसरे या चौथे स्टेज में पहुंच जाएगा तब हम बोलेंगे कि क्राइम कमिट हो गया है। जब वो तीसरे स्टेज पे भी हो जाएगा तब हम बोल देंगे कि क्राइम कमिट हो गया है। लेकिन पहले दो स्टेजेस में हम नहीं बोलते कि क्राइम कमिट हुआ है, वो इसलिए क्योंकि हम प्रूफ ही नहीं कर पाते, उसने मारा थोड़ी ना है। अब मेरे मन में थॉट आया कि मुझे उस इंसान को मारना है और मैंने घर से ही चाकू मेरे बैग में रख लिया, इससे क्या प्रूफ होगा? सामने वाला इंसान प्रूफ कर पाएगा कि चाकू मैंने उसके लिए मारने के लिए रखा है? समझ में आई बात? तो जो हम बोलते हैं कि क्राइम कमिट हुआ है वो कौन से स्टेजेस में होता है? थर्ड और फोर्थ स्टेज में होता है, ठीक है। लेकिन जब भी कोई क्राइम होता है तो सबसे बड़ी चीज क्या देखते हैं, कोर्ट में किस चीज के पीछे इतनी बहस होती है, किस चीज के पीछे इतनी लड़ाई होती है, वो होती है इंटेंशन के पीछे। वो किसके पीछे होती है? वो होती है इंटेंशन के पीछे। क्लियर है? अब अगर मैं आपको एक चीज बताऊं तो जब भी कोर्ट में जैसे जजेस के पास बहुत ज़्यादा पावर होती है, वो पावर क्यों होती है? जैसे कई बार पता है गुनाह में ऐसा रहता है कि जजेस को जो सज़ा देनी होगी वो होगी अप टू टेन ईयर्स। कई बार ऐसा लिखा रहता है अप टू टेन ईयर्स। जैसे कोई भी क्राइम, एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, एक एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर किसी ने किसी का मर्डर किया है तो यहाँ पे जो सज़ा है वो है लाइफ इम्प्रिजनमेंट भी है या डेथ पेनाल्टी है, ठीक है। सो मान लो कि हमने देखा कि मर्डर करने की सजा हो गई लाइफ इम्प्रिजनमेंट या डेथ पेनाल्टी। अब हम यहाँ पे हमारे केस को लेते हैं, हमारे दो फेवरेट पर्सनालिटी को लेते हैं, दोनों फेमस पर्सनालिटी सोनू मोनू, सोनू मोनू। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे सोनू ने मोनू को मार दिया, ठीक है। तो जरूरी नहीं है, अब जितने भी मर्डर हो रहे हैं जरूरी नहीं है कि उन मर्डर की सिचुएशन में जज सबको लाइफ इंप्रिजनमेंट दे रहा है। हो सकता है किसी ने खून किया हो लेकिन जज उसको पाँच साल की ही सज़ा दे रहा हो या जज उसको दस साल की ही सज़ा दे रहा हो। ये ये कैसे डिफर करता है? जबकि लिखा तो ऐसा है कि अप टू लाइफ इंप्रिजनमेंट या फिर डेथ पेनाल्टी, लेकिन जज ने 5 या 10 साल की सजा क्यों दी? क्योंकि जज ने उसका इंटेंशन देखा था। जज ने बोला था कि भैया देखो इसकी मारने की तो इच्छा नहीं थी, जो भी हुआ गलती से हुआ है, अब हो गया तो थोड़ी बहुत सजा देंगे, लाइफ इंप्रिजनमेंट तो नहीं दे सकते हैं। या बहुत सारे गुना में ऐसा लिखा रहता है कि अप टू 10 ईयर्स, वो अप टू 10 ईयर्स क्यों लिखा रहता है? डायरेक्ट ऐसा भी तो लिख सकते थे कि ये क्राइम हुआ तो 10 साल की सजा, नहीं, वो अप टू वर्ड यूज करते हैं। वो अप टू वर्ड क्यों यूज करते हैं? क्योंकि यहाँ पे जजेस उस इंसान का इंटेंशन देखेगा, अगर उसका इंटेंशन सही था तो जज उसको छोड़ देगा या जज उसको 6 महीने की सजा देगा, लेकिन उसका इंटेंशन गलत था तो जज उसको 10 साल की दे देगा। ये डिस्क्रिशनरी पावर होती है जज की कि वो उसको कितनी लंबी सजा देगा। ठीक है, ये क्या है? ये जज की डिस्क्रिशनरी पावर होती है, इसलिए वहां पे ये वर्ड अप टू लिखा रहता है। सो आप इंटेंशन का मतलब समझे, इंटेंशन एक सबसे बड़ा फैक्टर होता है। कोर्ट में हमें कोई भी केस प्रूफ करना हो, कोई भी केस जीतना हो, कोर्ट में किसी भी चीज पे विवाद हो, तो जितनी भी पूरी लड़ाई होती है वो इंटेंशन के बेसिस पे होती है। वो किसके बेसिस पे होती है? वो इंटेंशन के बेसिस पे लड़ाई होती है। जितनी भी कोर्ट में ये, ये जो सारे हंगामे होते हैं ये सब कुछ इंटेंशन के बेसिस पे चलते हैं। क्लियर हुई ये चीज समझ में आई? और क्राइम कब कमिट, कमिट होगा? क्राइम कमिट होगा या तो अटेम्प्ट की स्टेज में या कमीशन की स्टेज में क्राइम कमिट होगा। इससे पहले क्राइम कमिट नहीं होता, इससे पहले क्रिमिनल लाइबिलिटी नहीं होती, हम प्रूफ नहीं कर पाते। मेन बात है हम प्रूफ नहीं कर पाते हैं। क्लियर हुई? This implies that merely having an intention to commit a criminal act is not punishable, nor making preparation for the same. वही वाली लाइन है कि अगर आपके मन में आ गया कि मैं उसको मार दूंगा, ठीक है, मन में आया ना, करा तो नहीं है, तुमने प्रिपरेशन की, मारा तो नहीं है, ठीक है, सो इसको हम क्रिमिनल एक्ट में नहीं काउंट करेंगे। Liability in criminal cases arises when one goes beyond the stage of preparation and attempt to do the forbidden act. Liability कब होती है कि कब उस एक्ट को मानते हैं? जब अटेम्प्ट में आ जाता है वो, जब वो इस लक्ष्मण रेखा को पार कर देता है वो इंसान, तब क्रिमिनल लाइबिलिटी उसके ऊपर आ जाती है, तब मुकदमा हम चला सकते हैं कोर्ट में। क्लियर है? ये चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। ठीक। What constitute attempt is again a tricky and complicated question when the area of the intense, uh, when the area what constitute attempt is again a tricky and complicated question which is an area of intense study. अब यहाँ पे अटेम्प्ट क्यों किया उसने, उस अटेम्प्ट क्यों किया, वही कि उसका अटेम्प्ट करने का पीछे का कारण क्या था, ये बहुत ट्रिकी स्टडी है और वही मैंने बताया महीनों निकल जाते हैं फिर भी समझ नहीं आता है, क्योंकि कोर्ट में जब आप वकील बनेंगे तो इसकी स्टडी करने में आपको बहुत मेहनत करनी होगी और इसकी स्टडी में सच में महीनों निकल जाएंगे, फिर भी आपको समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो कोई बात नहीं। तो अटेम्प्ट, जब भी कोई इंसान अटेम्प्ट कर रहा है तो उसके पीछे वो इंटेंशन तो होगा ही ना, तो ये इंटेंशन आएगा ही यहाँ पे। क्लियर?
Now however, it can be stated that, that in some exceptional circumstances, criminal liability arises only when the crime has reached the stage which is gone beyond preparation as and has entered into domain of attempt. ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ कि क्राइम की लाइबिलिटी कब होगी, जब अटेम्प्ट हो रहा है। ऑल्दो सोचना भी नहीं चाहिए, ऑल्दो प्रिपरेशन भी नहीं करनी चाहिए, लेकिन ये दोनों चीज़ हम प्रूफ नहीं कर पाते हैं। वही मैंने आपको बताया कि मेरे बैग में चाकू है, मैंने सोचा कि मैं सोनू को मारूंगा, ठीक है, और मैंने मेरे बैग में चाकू रखा, इससे क्या, और मैंने सोनू को नहीं मारा, मैंने अटेम्प्ट भी नहीं किया, मैंने चाकू बाहर भी नहीं निकाला, लेकिन मेरे मन में था और मैंने प्रिपरेशन की, तो इसे आप कोर्ट में प्रूफ कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। ठीक है, ये चीज समझ में आई। अब मैंने चाकू निकाला और चाकू मैंने सोनू को मारने की कोशिश की, लेकिन वो चाकू पेट में नहीं लग के हाथ में लग गया, तो मैंने अटेम्प्ट तो किया, मैंने अटेम्प्ट तो किया है, ठीक है। अब फिर वो सोनू कोर्ट में जा सकता है, लेकिन अब वो सोनू का वकील बोलेगा, सोनू का वकील बोलेगा कि सामने वाले का इंटेंशन तो था मारने का, और मेरा वकील बोल देगा कि नहीं, उसका इंटेंशन नहीं था मारने का, वो तो गलती से गलती से वो तो उसको लग गया, वो तो सेब खाने के लिए चाकू लेके गया था। तो जो पूरी लड़ाई होगी वो इंटेंशन के बेसिस पे होगी। यहाँ पे क्लियर है, ये चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे elements of crime, guilty act and guilty mind. अब जो मैंने आपको जो समझाया है यहाँ पे intention, guilty act, guilty mind, इसको हम लॉ की लैंग्वेज में पढ़ेंगे। एक्टस रिया क्या है, मेंस रिया क्या है, ठीक है, इसे हम यहाँ पे लॉ की लैंग्वेजेस में पढ़ेंगे। यहाँ पे to be classified as a crime, the act of doing something bad, the act of doing something bad, इसको हम बोलेंगे actus rea, must usually be accompanied by the intention of doing something bad, that is mens rea. ठीक है, तो आप कोई भी गलत काम कर रहे हो, आप कोई गलत काम कर रहे हो, एक ऐसा एक्ट जो कि इलीगल है, उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे एक्टस रिया। यहाँ पे आपको इसको कैसे याद रखोगे, यहाँ पे है वर्ड एक्ट। एक्ट मतलब क्या हो रहा है कि आप कोई चीज, कोई घटना कर रहे हो या वो घटना हो गई है, तो आप कोई भी इलीगल काम कर रहा है आपने, तो वो हो गया एक्टस रिया। ठीक है, आप कोई भी गलत काम कर रहे हो वो हो गया एक्टस रिया। लेकिन आप कोई गलत काम कर रहे हो तो आपके मन में पहले आया होगा, है ना, तो जो आपके मन में आया होगा, जो आपका इंटेंशन होगा, उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे मेंस रिया, कि मेरे मन में ये आया था, ठीक है, मेरे मन में ये चीजें आई थी, तो ये क्या हो गया, ये हो गया है यहाँ पे mens rea. A crime is said to exist usually when both these elements are present. अब जब भी क्राइम होता है तो ये दोनों एलिमेंट होना जरूरी है। कौन कौन से एलिमेंट है? एक्टस रिया प्लस मेंस रिया। ठीक है, actus rea versus mens rea, actus reus, ठीक है, Actus reus versus mens rea, ये दोनों जब होगा तब क्या होगा, तब क्राइम होगा। तब क्या होगा, तब क्राइम होगा। इन दोनों चीजों का होना जरूरी है, तब क्राइम होगा। मतलब वो इंसान ने गलत काम भी किया होगा और वो उसके दिमाग में भी आया होगा। सबसे अच्छा एग्जांपल जो मैंने आपको रेप वाला बताया है कि ये घटना जब घट रही थी तो लड़की को सेल्फ डिफेंस करना था। अब उसने आइट साइड में देखा तो हो सकता है उसे चाकू या कोई बॉटल टूटी हुई मिली होगी, तो उसने उस बॉटल का उसको मारा, तो उसके मन में नहीं था उसको मारने के लिए, वो सिर्फ अपना सेल्फ डिफेंस कर रही थी। जो उसने किया वो गलत किया, लेकिन क्या उसका मन में था मारने का? नहीं था भैया, तुम ऐसा गलत काम नहीं करते तो लड़की क्यों करती। तो यहाँ पे उसको सजा नहीं मिलेगी क्योंकि यहाँ पे जो उसका मेंस रिया है ये वर्क नहीं करेगा। उसका इंटेंशन थोड़ी ना था, उसके मन में नहीं आया था कि मैं इसे मारूंगी, उसके मन में तो था कि अब मैं बचूं, मैं कैसे भी करके यहाँ से बच के निकलूं, ठीक है। सो जब भी क्राइम होना होगा तो actus reus versus mens rea दोनों का कॉम्बिनेशन होना जरूरी है। और उसी को यहाँ पे लेटिन मैक्सिम में इसी को चीज को कहा है कि जब भी क्राइम कमिट होगा तो इन दोनों का क्या होगा, इन दोनों का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। This Latin maxim means that an act does not make one guilty unless the mind is also legally blameworthy. ठीक है, तो यहाँ पे ये बोला गया है कि आपने जो काम किया है वो गलत नहीं हो सकता जब तक कि आपका दिमाग खराब नहीं हो। ठीक है, तो हम पहले बोलते हैं ना कि उसका मन साफ नहीं है। आपने ये कहावत सुनी होगी, आपके घर में बोलते होंगे कि उसका क्या, वो तो ऊपर ऊपर बोल देता है कि हम तुम्हारे साथ में, लेकिन उसका मन साफ नहीं है। तो वो जब वो जो मन है ना, वो मन का बहुत बड़ा रोल है यहाँ पे लॉ में, वो मन का बहुत बड़ा रोल है जो हमें कोर्ट में प्रूफ करना होता है। तो कोई भी काम गलत नहीं हो सकता जब तक कि उस इंसान का मन साफ नहीं हो, जब तक कि उस इंसान का मन न, जब, जब तक कि उस इंसान का मन गंदा नहीं हो। ठीक है, तो हमें ये दोनों चीजें प्रूफ करनी होती है। क्लियर हुई? ठीक है, अब यहां पे देखते हैं, in other words for a physical act to be termed as a crime, it must be accompanied by a necessary mental element. Unless this mental element is present, no act is usually a criminal in nature. So all crimes have physical element and mental element, usually actus rea and mens rea. वही वाली चीज़ है कि मेंटल एलिमेंट होना चाहिए और कोई भी क्राइम में ये दोनों एलिमेंट प्रेजेंट होते हैं। सो अब तक हमने क्या देखा है, अब तक हमने देखा है, क्विक रिवीजन करते हैं ताकि आपको भी चीज़ें पता हो, नहीं तो आप भी भूल जाओगे। अब तक हमने देखा है कि जब भी क्राइम कमिट होता है, सबसे पहले हमने क्राइम की डेफिनेशन देखी कि क्राइम क्या होता है, फिर हमने किस बारे में बात की, क्राइम को हमने क्लासिफाई करने की कोशिश की है कि वो क्या है। साथ ही साथ मैंने आपको बताया था कि इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं। देन हम stages of crime की बात कर रहे थे, उसमें इंटेंशन, प्रिपरेशन, अटेम्प्ट, कमीशन, ये चारों चीजें आपको ध्यान होनी चाहिए। इंटेंशन का सबसे बड़ा खेल है, लेकिन कभी भी अगर हमें क्रिमिनल लाइबिलिटी प्रूफ करनी होगी तो हम क्रिमिनल लाइबिलिटी कैसे प्रूफ करेंगे? हम क्रिमिनल लाइबिलिटी प्रूफ करेंगे जब वो जो काम हो रहा है वो काम इंटेंशन और प्रिपरेशन के आगे जाए, मतलब उस जब अटेम्प्ट हुआ है तभी हम उसे प्रूफ कर पाएंगे। और कभी भी कोर्ट में हमें कोई चीज़ प्रूफ करनी होगी तो एक्टस रिया प्लस मेंस रिया दोनों को प्रूफ करना होगा। एक्टस रिया मतलब एक्ट, एक्ट मतलब गलत काम, मेंस रिया मतलब दिमाग गंदा, मेन, ठीक है, मेंस रिया मतलब कि उसका दिमाग गंदा था वहां पे, ठीक है। So actus rea plus mens rea is equal to crime, ठीक है। अगर कोई गलत काम कर दिया लेकिन उसका मन साफ था तो वो क-, उसको कोर्ट छोड़ भी सकता है, उसको कोर्ट कम सजा भी दे सकता है, वो जजेस के डिस्क्रिशनरी पावर के ऊपर होता है। सो एक बार आप इसको रीड कीजिए, फिर उसके बाद में हम और आगे बढ़ेंगे एक्टस रिया और उनको और हम थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे। तो एक्टस रिया और मेंस रिया आपको आ गया है समझ में, आपको उसका बेसिक्स अच्छे से क्लियर हो गया है। अब जो इसका डिटेल वाला है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करते हैं, नहीं तो अगर इसी वीडियो में सब कुछ कर लिया तो आप बोलेंगे कि सर मजे नहीं आ रहे, बहुत लंबा एक्सटेंड हो गया है। इस वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। आपको अच्छे से लॉ ऑफ क्राइम का बेसिक्स अच्छे से समझ में आ गया होगा। साथ ही साथ अब मैंने आपको एक्टस रिया और मेंस रिया बता दिया है। जो मैंने आपको बोला था कि अब हम इनका एक थोड़ा सा डिटेल फॉर्म में देखेंगे, एक्टस रिया मेंस रिया को थोड़ा सा डिटेल वे में देखेंगे, वो हम नेक्स्ट वीडियो में इसको कवर अप करेंगे। I hope आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होगी, आपका एक पूरा बैकग्राउंड बन गया होगा Criminal Laws को लेके। साथ ही साथ हम कमिंग वीडियोस में आईपीसी हो, सीआरपीसी हो, इंडियन एविडेंस एक्ट हो, ये सारी चीज़ें भी हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो I hope आपने एंजॉय किया होगा। Magnet Brains के वीडियोस आप लोग यूट्यूब से तो एक्सेस कर ही सकते हैं, बट बहुत बार ये होता है कि आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पाते हैं, तो उसका सोल्यूशन भी Magnet Brains आप लोगों के लिए लेके आया है। वो सोल्यूशन क्या है? वो सोल्यूशन है Magnet Brains की वेबसाइट। Magnet Brains की वेबसाइट तक पहुंचने के लिए सिंपली आप लोग गूगल पे जाइए, गूगल पे आप लोग magnet brains डॉट कॉम लिखिए और सर्च पे क्लिक कीजिए। जैसे ही आप magnet brains डॉट कॉम लिख के सर्च पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके का इंटरफेस, कुछ इस तरीके की स्क्रीन आपको नजर आएगी आपके फ़ोन पे, आपके लैपटॉप पे। नीचे दिया गया होगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज, जहाँ पे क्लास केजी से लेके class 12 तक क्लासेस मेंशन है। साथ ही साथ यहाँ पे एक्स्ट्रा लर्निंग के भी कुछ कुछ वीडियोस हैं जिसमें इट्स ऑल लीगल सीरीज करके है एज सच। यहाँ पे आप, अ, सपोज कीजिए कि आप class 12 पे क्लिक कर रहे हैं, तो जैसे ही आप class 12 पे क्लिक करेंगे, class 12 के जितने भी कोर्सेज हैं वो सभी कोर्सेज आपको यहाँ पे नज़र आ जाएंगे आपकी स्क्रीन पे, चाहे वो साइंस स्ट्रीम के हो, चाहे कॉमर्स स्ट्रीम के हो, चाहे ह्यूमैनिटीज़ स्ट्रीम के हो। अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको class 12 का legal studies नज़र आएगा। आप जैसे ही class 12 के legal studies को क्लिक करेंगे, class 12 legal studies के जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस चैप्टर वाइज फॉर्मेट में हैं, चैप्टर वाइज में भी टॉपिक वाइज अरेंज आपको यहाँ पे वीडियोस मिलेंगे। सो, जैसा कि मैंने आपको class 12 legal studies का बताया है, सभी क्लासेस के सभी सब्जेक्ट्स के वीडियो इसी फॉर्मेट में अरेंज है, चैप्टर वाइज, चैप्टर वाइज में भी topic wise. So it is up to you, अगर आप यूट्यूब से कंफर्टेबल है तो यूट्यूब से पढ़िए, यूट्यूब पे आपको वीडियो नहीं मिल रहे तो वेबसाइट के माध्यम से आप अपनी पढ़ाई को जारी रख सकते हैं। Magnet brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पे क्लास केजी से लेके class 12 तक पढ़ाया जाता है। यहाँ पे सभी सब्जेक्ट्स, यहाँ पे सभी सब्जेक्ट्स के जितने भी वीडियोस हैं वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। सो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को शेयर कीजिए। Magnet brains के बारे में बताइए अपने फ्रेंड्स को, अपने स्कूल में, कॉलेजेस में बताइए, ट्यूशन टीचर्स को बताइए, ट्यूशन में बताइए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, इसी लॉ ऑफ क्राइम को कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए।